सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाकर ऑल को ऑन कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thank you.
Hello Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो हमारे ऐसे Cutwork वाले सूट होते हैं जिनके घेरे के ऊपर या फिर स्लीव के ऊपर ऐसे Cutwork किया होता है, उन्हें हम बुकरम के साथ कैसे बना सकते हैं। जी देखिए, जैसे मैंने ये बनाया है, इसे ही बनाने का बहुत ही इजी सा तरीका आपके साथ शेयर करूंगी, जिसके साथ आप भी इसी तरह से अपने सूट के Cutwork को रेडी कर सकते हैं। जी देखिए, मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है, इसकी जगह पर आप बुकरम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको मैंने लाइनिंग वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। चौड़ाई इसकी ढाई इंच है, बाकी जो हमारा घेरा है उसके अकॉर्डिंग हमने इसकी लेंथ ली है। जी मैंने लाइनिंग के कपड़े के ऊपर इसे पेस्ट कर लिया है और ऊपर से हमने आधा इंच एक्स्ट्रा छोड़ा है और नीचे से इसे अच्छे से पेस्ट कर लिया है। अब हमने मेन फैब्रिक लिया है। इस मेन फैब्रिक को हम इस तरह से रखते हुए, जी देखिए ऐसे रखते हुए इसके ऊपर Stitch लगाएंगे जहाँ पर जी देखिए इस तरह से सिलाई लगाने के बाद जहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हम कट करेंगे और छोटे-छोटे नोचेस लगाएंगे जहाँ पर। अब इस फैब्रिक को हम इस तरह से टर्न करते हुए इसको प्रेस के साथ सेट करेंगे। जी देखिए ऐसे टर्न करते हुए, जी देखिए ऐसे हमने इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। जी देखिए उसके बाद हम जहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे। अब उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी हम जहाँ से कट करेंगे। अब हम अपनी कुर्ती लेंगे। जी देखिए, ये हमारी कुर्ती है जिसके नीचे ऐसे Embroidery है Cutwork वाली, जो जहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करेंगे। आधे इंच का मार्जिन रखते हुए बाकी के कपड़े को हम इस तरह से कट कर देंगे।
जी देखिए, अब इसको हमने ऐसे उल्टा कर कर रख लिया है। जो हमने जो पेस्टिंग पेपर तैयार किया है, जिसका मेन फैब्रिक है, जी देखिए जो लाइनिंग वाला है, और मेन फैब्रिक को हम इस तरह से ऊपर रखेंगे। ऐसे रखते हुए एक सबसे पहले एक सीधी सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर मोटा टंका कर कर। जी देखिए ऐसे आएगा हमारा नीचे से जे वाला मेन फैब्रिक। ऐसे हमने इसके ऊपर जे सिलाई लगा दी है। जी देखिए इस तरह से। अब हम अपनी मशीन का जो वफ़ा है, टांका है, उसे छोटा कर कर इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। जे हम बड़े वफिए से, जिनके बड़े टांके के साथ सिलाई नहीं लगाएंगे, छोटा टांका कर कर इसके ऊपर जो हमारे Cutwork हैं उनके ऊपर ऐसे सिलाई लगाएंगे वैसे ही शेप में। जी देखिए इस तरह से जो आएगी हमारी सिलाई नीचे से। अब जहाँ से हम थोड़ा सा कपड़ा रखते हुए बाकी के कपड़े को ऐसे कट कर देंगे। और जहाँ पर जो इसके कॉर्नर हैं वहाँ पर हम छोटे छोटे नोचेस लगाएंगे। ध्यान रखिए जो हमने सिलाई लगाई है वो सिलाई हमारी कट ना हो। सारे ही Cutwork के ऊपर हम इसी तरह से छोटे छोटे नोचेस लगाएंगे। जी देखिए जो हमने सिलाई लगाई है वो सिलाई हमारी कटनी नहीं चाहिए। बहुत ही केयरफुली हम जहाँ पर नोचेस लगाएंगे। अब इसको हम ऐसे टर्न करेंगे। जी देखिए ऐसे हम रॉन्ग साइड टर्न करते हुए जो हमने Cutwork बनाए हैं उन्हें अच्छे से निकालेंगे। निकालने के बाद इन्हें हम प्रेस के साथ सेट करेंगे। जी देखिए इस तरह से हमने इन्हें प्रेस के साथ सेट कर लिया है। जी देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे जो Cutwork ड्रॉ हुए हैं। अगर आपके भी किसी सूट के ऊपर Cutwork है, आप इसे निकालना चाहते हैं तो ऐसे इन्हें स्टिच कर सकते हैं। और जहाँ पर हम एक रफ सिलाई लगाएंगे, तरपाई करने के बाद इस सिलाई को हम जहाँ से हटा देंगे।
जी देखिए इस तरह से जो हमारे Cutwork ड्रॉ हो चुके हैं। बहुत ही इजी और सिंपल तरीके के साथ मैंने आपको ये Cutwork स्टिच करना बताया है और जहाँ पर हम तरपाई करेंगे। जी देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे जो Cutwork
स्टिच हुए हैं। अगर आपकी स्लीव के ऊपर या फिर घेरे के ऊपर ऐसे Cutwork हैं तो आप वैसे ही इन्हें स्टिच कर सकते हैं। जी देखिए एक और सूट के ऊपर मैंने ऐसे ही Cutwork निकाले हैं, वो मैं आपको दिखाती हूँ। जी देखिए इस सूट के ऊपर ही ऐसे ही Cutwork मैंने ड्रॉ किए हैं। जैसे ये Cutwork थे थोड़े छोटे साइज़ के थे, इन्हें भी मैंने सेम तरीके के साथ ही बनाया है। और इसकी स्लीव के ऊपर भी ऐसे ही Cutwork थे, उन्हें भी हमने ऐसे ही ड्रॉ किया है। जी देखिए अगर आपको मेरी ये वीडियो और Cutwork ड्रॉ करने का तरीका अच्छा लगा हो, इजी लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को आगे ऐसे ही स्टिचिंग की वीडियोस देखने के लिए। Thank you, thanks for watching.